हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का टॉपिक स्टडी में स्वागत करता हूं। दोस्तों, UP POLICE bharti 2019 के लिए मैं हिंदी का ऑनलाइन प्रैक्टिस टेस्ट लेके आया हूं, जिसमें हम देखने वाले हिंदी के टॉप 80% जो कि आपके एग्जाम में पहले पूछे जा चुके हैं। तो इससे आपके दो फायदे होंगे, एक तो आपको ये पता चलेगा कि किस तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, और एक आप खुद को भी एनालाइज कर सकते हैं कि आप कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं। तो 80 में से आप कितने सही कर पाएंगे प्लीज़ वो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। जो भी आंसर आपसे आते होंगे वो भी आप साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इसी तरीके से मैंने मैथ Reasoning के भी प्रैक्टिस सेट स्टार्ट कर दी है, यानी कि वीडियो अपलोड होनी स्टार्ट हो गई है। अगर आपको उनका भी नोटिफिकेशन लेना है तो नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, आपके पास हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचना स्टार्ट हो जाएगा। ये जो टेस्ट चलता है, अ, जीके का और हिंदी का, ये 9 से 10 के बीच में चलता है रात को, तो आप ध्यान रखिएगा, टाइम को नोट कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और एक चीज़ और मैं आपको कहना चाहूँगा, अगर टेस्ट पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो मैं तभी लेके आऊँगा जब ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर मुझे इस टेस्ट पे मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। देखिए यहाँ पे आपको हर एक क्वेश्चन के लिए 5 से 6 सेकंड मिलेंगे। 5 से 6 सेकंड में आप उसी क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, यमुना का पर्यायवाची है, तो आप इसका answer A B C D में से नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो बिल्कुल सही, अगर आप पहले का डी लगा रहे हैं तो very good, right answer D हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 2, निम्नलिखित में कौन सा शब्द निशित का पर्यायवाची नहीं है? बिल्कुल सही, अगर आप ऑप्शन यहाँ पे सी लगा रहे हैं तो very good, right answer C हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 3, सूर्य का पर्यायवाची है। तो तीसरे का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 4, निम्नलिखित में कौन सा शब्द अरविंद का पर्यायवाची नहीं है? Question number 4 right answer आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, अगर आप ये आंसर लगा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर, अ, 4 आपका हो गया है। क्वेश्चन नंबर 5, पर्यायवाची शब्द का अर्थ है। बिल्कुल सही, यहाँ पे सभी को पता है, पांचवे का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 6, प्राची का पर्यायवाची शब्द है। तो बिल्कुल सही, यहाँ पे 6 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 7, तरंग शब्द का पर्यायवाची है।
तो बिल्कुल सही सही आपका सातवें का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट, जंगल शब्द का पर्यायवाची है। दोस्तों अगर टेस्ट पसंद आए ना तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि लाइक कर दीजिएगा और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि अपने सभी दोस्तों को शेयर करेंगे तभी मैं नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँगा। तो सेवन का राइट आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा, ठीक है, तरंग शब्द का। जंगल शब्द का पर्यायवाची तो ठीक है, ये भी शायद मैं आपको बता दिया, एट का राइट आंसर सी हो जाएगा। क्रोध शब्द का पर्यायवाची तो बिल्कुल सही है, नाइन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन, बिजली शब्द का पर्यायवाची नहीं है, नहीं है ये बताइएगा कौन सा इनमें से नहीं है। तो बिल्कुल सही, अगर दसवें का आप राइट आंसर यहाँ पे ए लगा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, प्रत्यक्ष शब्द का विलोम है। तो ग्यारहवें का देखिए राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, सामान्य शब्द का विलोम है। तो बारहवें का राइट आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, अमर शब्द का विलोम है। अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है, टाइम ज़्यादा मैं दे रहा हूँ या कम दे रहा हूँ, तो मुझे कमेंट बॉक्स में ये भी बता दिया करें, मतलब फीडबैक आप ज़रूर दिया करें टेस्ट के रिगार्डिंग कि क्या आप चाहते हैं। तो थर्टीन का देखिए राइट आंसर डी हो जाएगा। उपकार शब्द का विलोम है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, तो सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिफ्टीन, तिमिर शब्द का विलोम है। तो बिल्कुल से यहाँ पे फिफ्टीन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। उक्त शब्द का विलोम है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन बताइए। तो सिक्सटीन का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ कि समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट है आपका निर्दयी शब्द का विलोम है, सेवनटीन। तो सेवनटीन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। उन्मीलन शब्द का विलोम है।
बिल्कुल सही, 18 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19, उत्कर्ष शब्द का विलोम है। तो 19 का राइट आंसर ऑप्शन सी यहाँ पे हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, टेस्ट पसंद आ रहा है ना? मैं थोड़ा जूम भी कर देता हूँ इसको। ठीक है भाई, क्वेश्चन नंबर 20 पे आ जाते हैं। आविर्भाव शब्द का विलोम है। तो बिल्कुल सही, यहाँ पे 20 का राइट आंसर डी हो जाएगा। अब आते हैं दूसरे टाइप के क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका 21, कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो ये, ये क्वेश्चन भी आपके बहुत सारे पूछे जाते हैं, तो देख लीजिए एक बार इनको भी। 21 का जल्दी बताइए, ए बी सी डी में से कौन सा राइट होगा? आशा करता हूँ कि आपने कर लिया होगा। 21 का राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, इसमें थोड़ा ज़्यादा टाइम दूंगा भाई मैं। ठीक है, क्वेश्चन थोड़े पढ़ने वाले हैं, यानी कि पढ़ के ही आप इनको बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 बताइए, कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो अगर आपने कर लिया हो तो बता दीजिए। नेक्स्ट चलते हैं फिर। 22 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा भाई। ठीक है, अगर मैं थोड़ा जल्दी बता देता हूँ तो एक बार आप वीडियो को रोक करके भी ट्राई कर सकते हैं, अगर आपको थोड़ा और एक्स्ट्रा टाइम चाहिए होता है। क्वेश्चन नंबर 23, कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो बिल्कुल सही, 23 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, हाँ 23 का बी रहेगा। अ, 24 कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो 24 का राइट आंसर बिल्कुल सही यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर 25 आप पढ़ लिया करें पहले से ही। ठीक है, कौन सा वाक्य शुद्ध है 25 में, पढ़िए और बताइए आराम से, बिल्कुल टेंशन फ्री होके आराम से टेस्ट लगाइए, जैसे बिल्कुल आप Online test दे रहे हैं। तो बिल्कुल सही, 25 का राइट आंसर बी हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, अशुद्धि वर्तनी वाला शब्द है। तो ट्वेंटी सिक्स का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। और इसका राइट आंसर बिल्कुल सही ए ही इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। ट्वेंटी एट और ट्वेंटी एट बताइए सबसे पहले। अगर टेस्ट पसंद आ रहा होगा तो बिल्कुल लाइक कर दीजिएगा, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ट्वेंटी नाइन राइट आंसर बिल्कुल सही, सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट थोड़ा जूम आउट कर लेते हैं। शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है और दस क्वेश्चन करने के बाद में एक मिनट का ब्रेक लेंगे आराम से, क्योंकि वीडियो थोड़ी लंबी जाएगी ये। तो थर्टी का राइट आंसर ए हो जाएगा, बिल्कुल सही। ठीक है, जिसका इलाज न हो सके उसके लिए उपयुक्त शब्द है। थर्टी वन, तो थर्टी वन का देखिए बहुत सही, अगर आप राइट आंसर यहाँ पे ए लगा रहे हैं तो वेरी गुड। थर्टी टू, जिसे जीता न जा सके उसके लिए उपयुक्त शब्द है। तो थर्टी वन का यहाँ पे राइट आंसर, सॉरी, जिसे जीता ना जा सके थर्टी टू है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। थर्टी थ्री, जिस स्त्री का पति जीवित है उसके लिए उपयुक्त शब्द। तो थर्टी थ्री का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है भाई, ये क्वेश्चन भी पहले आ चुका है एक बार। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, जो किसी ना हो सके उसके लिए उपयुक्त शब्द है। थर्टी फोर का बताइएगा भाई। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। बहुत अधिक बोलने वाला व्यक्ति। तो थर्टी फाइव का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, जिसके सिर पर चंद्र हो के लिए उपयुक्त शब्द है।
तो थर्टी सिक्स का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। थर्टी सेवन, जिसके हृदय में ममता नहीं है के लिए उपयुक्त शब्द। तो यहाँ पे थर्टी सेवन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, तिलक लगाने में किस अनन्य का प्रयोग उपयुक्त होता है? बिल्कुल सही, यहाँ पे थर्टी एट का राइट आंसर अगर आप ऑप्शन बी लगा रहे हैं। ठीक है भाई। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, जिसका जन्म छोटी जाति निचले वर्ग में हुआ हो के लिए उपयुक्त शब्द। तो थर्टी नाइन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, जो सब कुछ जानता है के लिए उपयुक्त शब्द। तो फोर्टी का राइट आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा। देखिए दोस्तों, आधा टेस्ट हो चुका है ख़त्म। अब यहाँ पे लेते हैं हम एक मिनट का ब्रेक, ठीक है। देखिए एक मिनट का ब्रेक ये है कि आप आराम से थोड़ा सा मतलब माइंड को सही से एक बार फिर दोबारा से स्टार्ट करेंगे। ये दो टेस्ट को मैंने एक जगह कंबाइन किया है बेसिकली, मैं आपको बता दूं, ठीक है। और आपको एक चीज़ और बता दूं, अगर आप पेड वाला कोर्स मतलब जो टेस्ट है ख़रीदना चाहते हैं तो उसका लिंक नीचे है, उसमें आपको हिंदी इंग्लिश में दोनों में क्वेश्चन मिल जाएंगे, क्वेश्चंस का सॉल्यूशन भी मिल जाएगा, और वो मैथ, Reasoning और हिंदी और जीके का एक कॉम्बिनेशन पूरा का पूरा है बीस टेस्ट का। तो आप उसे परचेज करके Online test वैसे भी लगा सकते हैं। बाकी यूट्यूब पे तो मैं फ्री आपको करा ही रहा हूँ Online test भी और जीके का भी और हिंदी का भी। सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में playlist में मिल जाएंगे। साइड में जो आपको त्रिभुज का निशान है इस पर क्लिक करके चेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर लें। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं दोबारा से फिर टेस्ट को। और देखिए इसके आंसर भी हैं यहाँ पे, पीडीएफ में आपको प्रोवाइड करा दूंगा। कहाँ पर? टेलीग्राम पे, ठीक है। टेलीग्राम अगर आपने नहीं ज्वाइन किया तो टेलीग्राम पे जाइएगा, टॉपिक स्टडी सर्च करके ज्वाइन कर लीजिएगा। नेक्स्ट है आपका, कौन सा शब्द घोड़े का पर्यायवाची नहीं है? तो दोबारा से स्टार्ट करिए करते हैं यहाँ पे, पहले का राइट आंसर बताइए। तो बहुत अच्छे, अगर आप यहाँ पे ऑप्शन सी लगा रहे हैं तो very good. Question number two, Meenakshi का पर्यायवाची शब्द है। तो बिल्कुल सही, यहाँ पे टू का राइट आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री, कौन सा शब्द नाक का पर्यायवाची नहीं है?
तो तीसरे का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए तीसरे का राइट आंसर डी है। क्वेश्चन नंबर फोर, कौन सा शब्द दैत्य का पर्यायवाची नहीं है? तो बहुत अच्छे, क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, रुक का पर्यायवाची शब्द है। तो बिल्कुल सही, पांचवे का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है भाई, चलिए तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, कौन सा शब्द ब्रह्मा का पर्यायवाची नहीं है? तो सिक्स का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है भाई, क्वेश्चन नंबर सेवन, कौन सा शब्द ब्रह्म का पर्यायवाची नहीं है? तो यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, क्वेश्चन नंबर एट, कौन सा शब्द इंद्र का पर्यायवाची नहीं है? एट, एट का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन, तो क्वेश्चन नंबर नाइन है, हिरण्यगर्भ का पर्यायवाची शब्द है। तो नाइन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित में कौन सा शब्द विशेष्य है? तो टेन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, जगम का विलोम शब्द है। तो ग्यारहवें का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, सृष्टि का विलोम शब्द है। तो बारहवें का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, ईप्सित का विलोम शब्द है। थर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, सहचार्य का विलोम शब्द है। तो फोर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। विराट का विलोम शब्द है।
फिफ्टीन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, स्पर्श का विलोम शब्द है। तो स्पृश्य का विलोम शब्द क्या है भाई? तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, आज्ञा का विलोम शब्द है। तो सेवनटीन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन, गौरव का विलोम शब्द है। एटीन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, बहिरंग का विलोम शब्द है। और नाइनटीन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ग्रस्त का विलोम शब्द है। और ट्वेंटी का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य है। तो आराम से पढ़िए और राइट आंसर बिल्कुल कोशिश करिएगा कि राइट ही आए आंसर आपका। तो ट्वेंटी वन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ट्वेंटी टू, निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य है। ट्वेंटी टू का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ट्वेंटी थ्री बताइएगा, निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य है, तो ध्यान से पढ़ के आंसर दीजिएगा। और ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर है देखिए यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा। ट्वेंटी फोर का क्या रहेगा? तो ट्वेंटी फोर का राइट आंसर ऑप्शन सी हो गया, हाँ सी रहेगा। ट्वेंटी फाइव, शुद्ध संयुक्त वाक्य का शब्द है, वाक्य का उदाहरण है, सॉरी।
तो ट्वेंटी फाइव का देखिए राइट आंसर बहुत अच्छा, अगर आप ट्वेंटी फाइव का राइट आंसर ऑप्शन सी लगा रहे हैं, ठीक है, तो आए हाँ ट्वेंटी फाइव सी रहेगा। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है ट्वेंटी सिक्स बताइए। तो ट्वेंटी सिक्स का देखिए राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा भाई। ट्वेंटी सेवन निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। सत्ताईसवें का राइट आंसर सी हो जाएगा। ट्वेंटी एट और ट्वेंटी एट का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है भाई। ट्वेंटी नाइन पे आ जाते हैं, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द ट्वेंटी नाइन का बताइएगा। और ट्वेंटी नाइन का राइट आंसर जो रहेगा वो बी रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, तीसवें का बताइए। तो तीसवें का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, कनिष्ठिका और मध्यमा के बीच की उंगली को कहते हैं। तो थर्टी वन का राइट आंसर बिल्कुल सही ऑप्शन डी हो जाएगा। थर्टी टू, जिसके पेट में माँ ने रस्सी दाम बाँध दी हो उसे कहते हैं। तो थर्टी टू का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, पीछे पीछे चलने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द। तो थर्टी थ्री का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। थर्टी फोर, जिसकी कोई कीमत न हो सके वाक्यांश के लिए एक शब्द।
जी बिल्कुल सही। अगर थर्टी फोर का राइट आंसर आप ऑप्शन बी लगा रहे हैं तो वेरी गुड। थर्टी फाइव, थोड़ा नापा तुला भोजन करने वाला वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द है। तो थर्टी फाइव के लिए राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। थर्टी सिक्स, गुरु के समीप रहकर अध्ययन करने वाले के लिए एक शब्द। तो थर्टी सिक्स के लिए राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। थर्टी सेवन, जिसके हृदय पर आघात हुआ हो वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द होगा। तो थर्टी सेवन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। थर्टी एट, जो अपने पद से हटाया जा, हटाया गया हो के लिए उपयुक्त शब्द होगा। तो थर्टी एट का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है भाई। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, जिसे किसी वस्तु की स्पृहा न हो के लिए उपयुक्त शब्द होगा। तो थर्टी नाइन का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा। और आज के टेस्ट का लास्ट क्वेश्चन है, जिसकी पूर्व से कोई आशा न हो वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द होगा। देखिए सारे क्वेश्चन ही एग्जाम में पहले आ चुके हैं और यही एक पैटर्न रहता है, और भी तरीके के क्वेश्चन आते हैं वो भी मैं आपको करा दूंगा, टेंशन बिल्कुल मत लीजिए, बस आपके सपोर्ट की ज़रूरत होती है। सपोर्ट आप कैसे दिखा सकते हैं, लाइक और शेयर करके, बस एक अच्छा सा कमेंट आप कर सकते हैं। और चालीसवें का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। तो ये थे आज के अस्सी परसेंट। अगर आपको ये पसंद आए ना तो प्लीज़ एक बार जल्दी से।